हेलो एवरिवन आज मैं एक एहम मौजू पे बात करने लगी हूँ जो हम सब के साथ ही जो है पेश आता है रूटीन में कि ये पठों में गर्दन में इस चगा खचाओ फील होता है तो हम इसको जो कैसे ठीक कर सकते हैं और बजाए के हम पेन किलर मैडिसन का इस्तमाल ज्यादा करें तो आज मैं शौट सी आपको एक एक साइस बताऊंगी वो आप करेंगे तो आपको काफी रलीव मिलेगा तो आप आपने ये एकसेसाइस जब भी शुरू करनी है त्री टू फाइफ टाइम एक स्टेप करना है अगर आपको फाइफ टाइम मुश्किल लाग रहा है तो थ्री से शुरू करें आइस्ता इस्ता फोर फाइफ इस तरह करें इसके अलावा अपनी बाड़ी को हाइडरेट रखे यानि के पानी का ज्यादा इस्तामाल करें जैसे आज कल गर्मी है स्वेटिंग का मौसम है तो आठ से दस गिलास बलके मैं तो कहूंगी कि आप बारां गिलास तक पानी पीए उससे भी आपकी बाड़ी हाइडरेट जब रहेगी तो आप ये बाड़ी पठों के खचाओं से बचे रहेंगे ड्यूटी पे स्पेशली जब हम रिटन वर्क कर रहे होते हैं कम्प्यूटर पे काम कर रहे होते है तो हमारी गर्दन जो है ये इस चगहाS टिफनस फील होती है इसको हम रिलीव करने का आज तरीका सिखेंगे सबसे पहले आपने जो है ये गर्दन को इस तरह टाइट करने इसके बाद ये नमबर टू पे ये पठे जो है इस तरह ये ऐसे टाइट होने चाहिए इसके अलावा ये चिन पे जोर देना है ये आप बिल्कुल सिदा बैठेंगे तो आपके लिए ये असान होगी इससे ये है कि ये जो पीछे हमारे खचाओ होता है उसमें रिलीव मिलेगा इसके अलावा थ्री टाइम फिर दुबारा से इसके अलावा एक गहरा सांस लेना है एक गहरा सांस लेके इसको थ्री स्टेप में छोड़ने है फिर दुबारा से उमीद करती हूँ कि आपको इस एक्सरसाइज से रिलीव मिलेगा बाई